अनलॉक शुरू होते ही अभिनेता आमिर खान ने अपनी निर्मान धीन फिल्म लाल सिंग चड़ा की शूटिंग फिर से शुरू कर दी है मंगलवार को लगान के 20 साल पूरे होने के मौके पर आमिर खास अंदाज में अपने फैंस का शुक्रियादा किया आमिर ने एक वीडियो शेयर किया जिसमें वो आर्मी आफिसर के लुक में नज़र आ रहे हैं आमिर ने अपनी प्रोडक्शन कमपनी आमिर खान प्रोडक्शन के आधिकारिक अकाउंट के जर्ये यहाँ वीडियो फैंस के साथ शेयर किया जिसमें वह कह रहे हैं क्या है दोस्तों आज लगान के 20 साल पूरे हुए हैं और बहुती खुशी का दिन है हम सब के लिए लगान एक ऐसी फिल्म थी जिसने हमसे खुब लगान वसूल किया बहुती मुश्किल फिल्मती बनाने के लिए और बहुत सारे चैलेंजिस का हमको सामना करना पड़ा और कर देख दिन पर में उन सब का शुकरिया दा करना चाऊंगा जो इस सफर में हम सब के साथ ते था थे था। कर सारे कास्ट मुड करू का हमारे distributors का, हमारे exhibitors का, पूरे exhibition sector का, हमारे partners का और Film Destiny के seniors का में शुक्रियादा करना चाहूँगा, बहुत उनोंने सपोर्ट किया हमारी इस फिल्म को और खास तोर से मैं शुक्रियादा करना चाहूँगा हमारी audience का, इस फिल्म को इतना प्यार और इतनी इज़त दी और इस सफर में हम लोग सब अलग अलग जगा जुड़े हैं इस फिल्म के साथ, आशितोर से शुरू हुआ यह सफर में जुड़ा उसके बाद, audience जो है हमारी यह, आप जो है, इस लास्ट जॉइन हुएं इस सफर में, लेकिन इस सफर अब भी चल रहा है देकी, हम सब की करके मैं घर जाओंगा तो, ऑनलाइन हम लगान की पूरी टीम हम लोग तुस्त से आज बिलेंगे, तो मसा हैगा, looking forward to that and lots of love, आप सब को बहुत बहुत प्यार, बहुत बहुत शुक्रिए, थैंक यू बता दे की, आमिर ने लाल सिंग चड़ा पर फोकस करने के लिए, इसी साल मार्च में अपना मुबाइल फोन बंद कर दिया था, जिसके बाद वो शोशल मीडिया से भी चले गए, उन्होंने अपने ट्विटर और इंस्टरग्राम अकाउंट बंद कर दिये थे, शोशल आमिर पर आमिर सिर्फ अपनी प्रोडक्शन कंपनी आमिर खान प्रोडक्शन के आधिकारिक अकाउंट के जरिये जुड़े हुए हैं, लाल सिंग चड़ा की बात करें तो फिल्म में आमिर के साथ अभी नीतरी करीना कपूर खान भी नज़र आएंगी, आई एनस रिपोर् झाल